दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और बार हमारे कार्स वेनेसडे के इस एपिसोड में। और दोस्तों, इस एपिसोड में कुछ खास होने वाला है क्योंकि ये है हमारी TATA NEXON की ईवी आई मीन tata की NEXON EV और दोस्तों, ये कार काफ़ी आजकल डिमांड में चल रही है, इसका काफ़ी सारा ट्रेंड फॉलो हो रहा है मार्केट में, क्योंकि ये कार काफ़ी नई कार है अपनी सेगमेंट में। और I know काफ़ी दिन हो चुके हैं इसे लॉन्च हुए, लेकिन दोस्तों अभी अभी ये मार्केट काफ़ी अच्छे से गेन करने लगी है। और दोस्तों, इसकी जो स्टार्टिंग प्राइस है वो है thirteen point nine nine lakhs ex showroom Delhi से। और दोस्तों, ये तीन वेरिएंट्स में अवेलेबल है जिसके जाके हम आगे बात करने वाले हैं। दोस्तों, tata की NEXON EV को कंपटीशन देने के लिए फ़िलहाल मार्केट में अभी तक कोई भी ज़्यादा कार्स अवेलेबल नहीं है, तो इस प्राइस रेंज में TATA NEXON EV एक बेटर ऑप्शन आपके लिए हो सकती है अगर आप ज़्यादा इलेक्ट्रिक कार्स की ओर जाए और ज़्यादा एनवायरनमेंट फ्रेंडली हो जाए। तो दोस्तों, अगर हम इसके ब्रेक हॉर्स पावर की बात करें तो ये 127 की ब्रेक हॉर्स पावर जनरेट करती है। इसका जो ट्रांसमिशन है वो ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन है। फाइव सीटर की ये कार है और 350 लीटर्स का इसका बूट स्पेस है दोस्तों। और dual front airbags as a standard आपको देखने को इसमें मिल जाता है। और दोस्तों, अगर हम इसके प्राइस की बात करें तो 13.99 लाख से एक शोरूम दिल्ली से, मतलब एक शोरूम दिल्ली के हिसाब से इसके स्टार्ट होते हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, जो कि थ्री वेरिएंट्स में अवेलेबल है, एक्स एम, एक्स प्लस और एक्स प्लस लक्स करके, जो कि लग्जरी टाइप बोलते हैं इसे tata वाले। और दोस्तों, ये फाइव सीटर लेआउट के साथ ही आती है। और इसकी अगर हम Battery की बात करें तो इसमें दोस्तों जिप्ट्रॉन की ईवी पावर ट्रेन टेक्नोलॉजी यूज़ की गई है। और Battery की बात अगर हम फिर से करें तो 30.2 किलोवाट आवर की लिथियम आयन की Battery इसमें डाली गई है tata की तरफ से। और दोस्तों, जो क्लेम्ड रेंज tata बता रहा है वो है 312 किलोमीटर की क्लेम्ड रेंज। Battery जो है दोस्तों वो आठ साल की वारंटी के हिसाब से आते हैं, यानी कि आठ साल के अंदर आपको आपके Battery को कुछ हो जाए तो आपकी Battery जो है वो tata वाले रिप्लेस कर देंगे या रिपेयर कर देंगे। और ये जो Battery है दोस्तों I P sixty seven certified है वाटर प्रूफिंग के लिए। और इसमें जो Electric motor है दोस्तों वो one twenty nine P S की पावर जनरेट करती है और two forty five N M का टॉर्क आउटपुट जनरेट कर देती है। और दोस्तों, इसकी Battery जो चार्ज होने की बात अगर हम करें तो ज़ीरो टू एटी परसेंट ये साठ मिनट में चार्ज हो जाते हैं, यानी कि एक घंटा। और दोस्तों, ये जो घर से हम अगर इसे चार्ज करें हमारे घर के थ्री पॉइंट प्लग से, तो ये आठ घंटा चार्ज होने में लेती है ट्वेंटी टू एटी परसेंट। और दोस्तों, अगर हम इसके features की बात करें तो इसमें हमें सेवन इंच का टी एफ टी टच इंफोटेनमेंट का डिस्प्ले मिलता है और डिजिटल इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर इसमें मिलते हैं। और दोस्तों मिलता है मतलब। और दोस्तों ऑटो ऑटोमेटिक एसी भी मिलता है, ऑटो एसी जिसे हम बोलते हैं, ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स मिलते हैं, सनरूफ मिलता है। और दोस्तों, इसमें जो है वो अपना कनेक्टेड कार टेक्नोलॉजी का फीचर भी इसमें दे रखा है tata वालों ने। और दोस्तों फ़िलहाल इससे जो मार्केट में कंपटीशन कुछ ज़्यादा नहीं है। इसके अगर हम राइवल्स की बात करें तो Hyundai Kona electric, M G Z S E V, ये दो ही फ़िलहाल अभी तक ऑप्शन है जो कि दोस्तों इससे काफ़ी महंगे आते हैं, जो कि 23 लाख और 20 लाख से स्टार्ट होते हैं। और दोस्तों हमारी जो TATA NEXON EV है वो 14 लाख के ऑनवर्ड स्टार्ट हो जाते हैं, जो कि काफ़ी बढ़िया ऑप्शन जो है वो हमें देखने को मिलता है मार्केट में। और दोस्तों इसके कंपटीशन में होप सो आगे भी काफ़ी कार्स आएगी और Electric कार्स और भी चीपर रेट में हमें देखने को मिलेगी। और दोस्तों हमें जैसे कि पता ही है TATA NEXON की सेफ्टी और ये सेफ़ प्लेटफॉर्म पे बिल्ड करी गई है, तो ये सेफ़ प्लेटफॉर्म पे होने के बावजूद ये फाइव स्टार हमेशा लाती है दोस्तों, हम सभी को तो पता है। और दोस्तों अगर मैं इसके एक्सएम वेरिएंट की बात करूँ तो ये 13.99 लाख से स्टार्ट होता है। एक्सजी प्लस का वेरिएंट 15.25 लाख से स्टार्ट होता है और जो एक्सजी प्लस लक्स का वेरिएंट है वो 16.25 लाख से स्टार्ट हो जाता है दोस्तों। और दोस्तों TATA NEXON EV एक काफ़ी बढ़िया कार है दोस्तों हमारे नज़र में। और अगर हम इसके प्रोज़ एंड कॉन्स की बात करें तो प्रोज़ में silent and smooth drive, sharp and good styling, well loaded with features, strong safety package, long warranty on battery और कंफर्टेबल एंड स्पेशियस कैबिन है इसके दोस्तों। और दोस्तों अगर हम इसके कॉन्स की बात करें तो लिमिटेड रेंज है और थोड़ा सा हाईवे पे भी ज़्यादा ये जो कार है वो हैवी पड़ जाती है, मतलब ज़्यादा हम अगर रेस दे के इसे भगाएंगे तो माइलेज जो है हमारा <laughs> क्लेम्ड माइलेज कम हो जाता है। और ये थोड़ी सी पेट्रोल और डीजल नेक्सॉन से महंगी आते हैं दोस्तों, जबकि पेट्रोल और डीजल की नेक्सॉन जो है वो 8 लाख से ही स्टार्ट हो जाती है। और इसमें जो है फास्ट चार्जिंग का नेटवर्क भी थोड़ा सा दोस्तों, जो चार्जिंग स्टेशन से फास्ट चार्जिंग नेटवर्क के लिए वो थोड़े कम हमें देखने को मिल जाते हैं। और दोस्तों सबसे आखिरी बात, अगर हम इसके कलर वेरिएंट्स की बात करें तो ये 3 कलर वेरिएंट्स में आती है दोस्तों। जैसे कि फर्स्ट वेरिएंट की अगर हम बात करें तो ग्लेशियर वाइट में ये देखने को मिलती है। सेकेंड वेरिएंट जो है वो मूनलाइट सिल्वर कलर का वेरिएंट, और जो थर्ड कलर वेरिएंट है वो है सिग्नेचर ब्लू सिल्वर कलर। तो दोस्तों इनमें से आपको कौन सा कलर अच्छा लगा और ये कौन सी कार आप ख़रीदने चाह रहे हो, आई I mean mean, ख़रीदने की इच्छा रख रहे हो, वो भी कमेंट में ज़रूर बताना। और दोस्तों जिन्होंने सब्सक्राइब किया चैनल को उनके लिए बहुत बहुत thank you, और जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अगली बार कर देना, कोई जल्दी नहीं है दोस्तों। तब तक के लिए thank you.